पाँच बजी सुभा में सोनमा पोखर के समीप मौर्निंग वाक में टहल रही एक महिला और नियंत्री ट्रैक्टर की चपेट में आ गई जिससे उसकी मौत घटना स्थल पड़ी हो गई महिला की पैचान अस्थानी सोनमा गाउनिवासी स्वर्गिये प्रभात प्राश्वान की 40 वर्षिये पतनी ललिता देवी की रूप में हुई है बताया जाता है कि बखरी के और से गटपूरा के तरफ जा रहे ट्रैक्टर से घटना हुई है ड्रैवर घटना स्थल से आगे बढ़ कर डाला को काट कर इंजन लेकर फरार हो गया गाउ में जानकारी मिलते ही घटना स्थल पर हुजूम उमर पड़ा एवं परिजनों के चीख पुकार से गुण जुठा घटना की जानकारी मिलते ही बखडी विधायक सुर्यकान पासवान घटना स्थल पर पहुच कर परिजनों को शांत्वा न दिया एवं अस्थानी पराधिकारी से बात कर मुआबजे की रासी अविलंब देने हेतु अवस्यक कारवाई करने को कहा सूत्रों के अनुशार ललिता देवी अपने पीछ एक पुत्री एवं दो पुत्र को छोड़ कर चल बसी है एक पुत्री की साधीकर पाई तथा दोनों पुत्र आव विवाहित है बिन पी नुज के लिए गटपूरा से समवाद दाता सुमन सांडेले की रिपोर्ट